सबसे पहले तो आप सबका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने मेरी पिछली ब्लाउज वाली वीडियो को इतना जदा प्यार दिया और प्यारे प्यारे कमेंट्स किये शकुंतला जी ने तो मुझे ब्लेसिक्स दी और इंदुजी ने तो ब्लाउज बना के पहन भी लिया और भी कई बहनों के प्यारे प्यारे कमेंट्स आए थे और सबके नाम लेना पॉसिबल नहीं है सौरेंट्स हों कमेंट्स तो ताइंकियो सो मüच आप सब का दिल से भहत भहत थेन्यवाद कुछ बैनों ने कमेंट किया कि उनको इस ब्लाउज की स्लीव बना कि मैं बताऊ उंको पूरे बाजो की ब्लाउज बनानी है तो मैं वो आज इस वीडियो में बताऊंगी की पूरे लोफिया मैंने काह था इसमें अइस तो आज यह जा बैहाँ है हुगा डाया है नहीं देखा होगा था आज आपको इसमें ब्रद Jah cya के लिए कैसे मात्री किसे साइज नइ माहता पर बताहन किशा करते हैं कर दो कि किस साइज ने में बनान, कैसे बनाएंboys तो वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी तो चलिए स्टार्ट करते हैं और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले आगे आने वाली अच्छी अच्छी ब्लाउज और कार्डिगन की वीडियो के लिए नए नए साल में नए नए कार्डिगन और ब्लाउज लेके आ रही हूँ आप सबके लिए तो फटा फट सब्सक्राइब कर ले अगर नहीं किया है तो और जोड़े जाए मेरे चैनल के साथ चलिए स्टार्ट करते हैं तो मैंने पहले इसमें जो वुल यूस किया था वह 100 ग्राम से कम लगा था अब बाजू और नीचे बनाने के बाद मुझे लगभग 200 ग्राम के करीब वुल लग जाएगा तो अगर आप इस साइज में बना रहे हैं 32-34 साइज में तो आपको 200 ग्राम वुल लेके चलना है और मैं इसके बादर के लिए और बाजू के लिए 4 mm का क्रोशिया हुक यूस करूंगी फिर्ट्स थोड़ा थिक यूस करूंगी क्यूंकि मुझे बाजू थोड़ी सी खुल चाहिए जादा टाइट नहीं तो यह मैं 4 mm का क्रोशिया हुक और वुल टोटल इसमे 200 ग्राम लगेंगे ठीक है तो चुबी स्टार्ट करते हैं पहले मैं आपको बाजू बताऊंगी तो बाजू के लिए आपको यह करना है कि यह जो देखो आपने टिकिया बनाई थी हमने मेरी चैनल पे पहली बार आए हैं उन्होंने नहीं देखा था तो मैं लिंक डेस्क्रिप्शिन में देदूंगी ब्लाउस की यह आप कमेंट करना मैं आपको लिंक देदूंगी आप वो ब्लाउस की वीडियो देख सकते हो अगर मैं दुबाया से यह बना की दिखाऊंगी अगर क्रां पर शक्रिकाँां करते हैं तो काफी बरी वीडियो एक घन्ठे की वीडियो हो जाएगी तो आपको बस यही यह अपने 5 चैंल बनाये थे अगर बाजू बनाना नहीं तो आप 60 चैंल लेकिन वह धाई हैं लेकिन तो यह घंड किया कितने लाईं की यह 1 2 3 4 5 6 ची ठीके, 6 lines के बाद एक line वैसा ही बनाया था मैंने और एक line लाइन तो मै ब्लाउस बनने के बाद ये aft double crochet का बनाया था तो आपको total सात line का ये बनाना था पहले अभी जो आप बाजू बनाओगे तो साथ की बजाय आपको 12 line बनाना रहे हो ठीके friends वह 12 लाइन डिपेंड करता है कि आपका बाजू का साइज क्या है तो अगर आप 32-34 साइज का बना रहे हो तो आपको 10 लाइन या 12 लाइन ही लगेंगे ठीक है फ्रेंड्स तो ये बाजू बनाने के बाद मतलब ये टिकिया बड़ा बनाने के बाद आपको इसको फोल्ड करके देखना है तो मैं आपको बताती हूं कैसे तो सेम जैसे हमने टिकिया बनाया था उसी तरह हमने ये ये देखिए फ्रेंड्स ये मैंने बड़ी टिकिया बनाई है पूरे बारा लाइन की थोड़ा लूज भी बनेगा बाजू तो चलेगा क्योंकि अब्लाउस के अंदर पहलेंगी तो थोड़ा सा खुला भी रहेगा तो चलेगा तो ये देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नौदस ग्यारा बारा टोटन मैंने बारा लाइन बनाई थी ठीके फ्रेंस और टिकिया में हमने बनाई थी साथ लाइन की ये देखिए ये साथ लाइन की है ये जो हमने बड़ा ब्लाउस बनाया था इसमें मैंने ये फाइफ प्लाइबल यूस किया था इसकी टिकिया एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ लाइन की बनाई थी मैंने और आठ लाइन में भी ये दस लाइन के बराबर की टिकिया बड़ी थी तो ये डबल एक्सल इसकी blouse बनके आई थी ठीक है तो इसमें आपको बड़ा लाइन बनानी है और बनाने के बाद आपको यू करके इसे fold कर देनी है यह देखिए है ना कितना असान बन गयी आपकी बाजु आप 2 टिक बनाऊगे 12 बाद का आप 10 लाइन बनाके अपने ब्लाउस से नापके देख लेना अगर आपको यह बड़ी लग रही है तो आप छोटी बनाना आप दस लाइन की कर लेना अगर आपकी बाजु दस में पूरी आती है तो आप दस की बनाना ठीक है फेंड्स तो यह जो हमारी स्लीव आई यह पू कि आपके अपर का पार्ट हो गया यहांसे फोल्ड करना है नीशी कि पार्ट में आपको यहां से शुरू करके डवल क्रोश करके पांश L.10 पूरी बाज़यां तक पहुचहे उतनी आप साब बना ले न ठीकहे फरंगे तो मैं आपको ऊप這邊 बना के बता दूगी पहले मैं आपको यह दोनों बाजा wine बताती हूं यह देखो कि मैं यह दोनों हाथ के साथ का दो के बताते हूँ है तो फ्रेंट्स निये अदग को यह चाह से पीसे, गऊर और यह भी साथ बेट परने के से गत sly एक अगर आपो क्रोश्या से илиककत होती है तो आप जो होती है इसे आप है शुलाइज कर सकती है जैसे आप निटिंग का सुहरे स्लेञते हो यह वैसे आप सिल सकते हो तो मैं तो ज़ले है करती हूँ मुझे ज gurしまता है इतरासान लगता है यह इसा सबराइंद Biz लिए practice चेन पकड़ के मैं इसे बंद करती जाओंगी नीचे से शुरुआत की मैंने और नीचे से बनाते बनाते हैं ओपर की तरह इसको सिलते जाएंगे यूँ करके बस चेन से चेन पकड़ा और यूँ बंद किया है न अब दोस्तों बहुत ही आसान तो जिन बहनों को ब्लाउज य बनाके पहन लें और जहां तक रही इसकी लंबाई की बार्ट यह मैंने तीन चोथाई बाजू बनाई है तो बस आपको यहांसे नीचे तक यतनी बड़ी आपकी बाजू है तलाइयं तक आपको पहनई है यहां तक तो आप बस सिंगल क्रोश्या या डबल क्रोश्या करके तक जा सकते कैसे मैं आपको बताती हूं हमारे इधर बहुत ठंड पढ़ती है तीनचा डेकी तक टेंप्रेचर अभी ही चला गया है अभी तो और ठंड बढ़ेगी हमारे बारिशें भी हो रही है आपके अगर कम ठंड है तो आपकी तीन-चौथाई में चल जाएगी तो आप दोनों बाजू ऐसे ही सिल के फिर आपको उपर कैसे जोड़ना है वो बताती हूं तो यह देखिए त्रेंट्स मैं यहां से यहां तक इसको सिल दिया है आपस में दोनों चेन पकड़के यूं बंद कर दिया यह हमारी बाजू का नीचे का पाट है यह उपर का पाट है और यह हमने उल्टे साइड से सलाई की थी और अब ब्लाउस को भी उल्टा कर लेंगे यूं करके और उल्टा करके आपको यह टेंशन नहीं कि लेट वाली कौनसी है ब्लाउस की हैंट स्लीवस और बैट वाली कौनसी दोनों एक जैसा ही बनेगा और यह देखिए फ्रेंच यह तैस ही निपर आपको प्हेpt खीच करना है ताकि आपके लिए अपे बल न पड़े creat लगा ले पीछ में उसके बाद सिलाई शुरू करूंगी तो मैं तो क्रोश्या से कर रही हूं अगर आपको क्रोश्या से दिकत हो तो आप सिलाईयों से सुई से कर सकते हो तो पैले मैं यहां पर इन दोनों को यह पकड़के आपस में कच्छी सिलाई कर लोगी ताकि हमारा आम जो जो बाजू है वो टेड़ी मेडिना सिलाई हो बराबर सिलाई हो भस करके हम बुल को अलग कर लेंगे यहां से यह जुड़ गई उपपर से फिर हम सिल लेंगे यह देखिए यह हमारा कंधा है यह मारा आगे का पार्ट है न ऐसे करके आया था जो कंधा और इसका जो मिडल पार्ट है यह जो हमारी ऐसे गई है यह है न इसका मिडल पार्ट यहां से यहां पकड़ेंगे और यह कंधा और पीछे का जो टिकिया है उसके बीच वाले में यह यूं करके हम एक चले सलाइ कर लेंगे ताकि हमारा आसानी हो मीक आप कुछ नहीं करना हैं यहां से यहां और यहां से यहां हम सिल लेंगे यह सलाइए के बाद फिर हम मैं इसका जो हाथ की लंबाई है वे आपको बढ़ा के बताओंगी और इसी बाजू में मैं आपको बॉर्डर भी बता दूंगी ठीक है फ्रेंड्स वीडियो काफी बड़ी हो जा रही है तो मैं फटा-फट आपको करके बताती हूं बस अब हमें इस लाई करनी है बाजू को आपस में यह देखिए यह हमारा करना है यह हमारा शोल्डर यूं करके जाएगा तो मैं पिछे से आगे की तरफ से लाई करते बजाओंगी बस कुछ नहीं करना यूं करके पकड़ना है हमें बाजू को यह देखिए आम होल वाला जो है साइड यह अंडर आम्स का यहां पर यूं करके हमें गुल को ऐसे फसाले ना है और चेन से चेन में लाके ब ऐसे करते करते हम इसको यहां से शुरुवात किया था ऐसे गोल घुमा घुमा के यहां से लेके हम नीचे तक आएंगे अंडर आम्स तक पीछे के साइड से आगे की साइड तक इसे लाई करके फिर मैं आपको आगे बताती हूं कि बाजू की लंबाई कैसे बढ़ानी है आपको धियान रखना है कि इसमें बल ना आए सीधे-सीधे ही जाया इस लाई अगर आपका यह थोड़ा लूस बन जाता है जो बाजू है वो आपका टिकिया से बड़ा बन जाता है मतलब यहाँ पर बल लाने लगते हैं तो आप यहाँ चुडनट भी दे सकते हो तो वो फ्रिल जैसा होता है न हमारे ब्लाउस में वो भी अच्छा लगेगा देखने में उपर आप फ्रिल देद हो गए तो वैसे तो बराबर आएगी आप रख के देख लेना पर अगर आपके यह एक्स्ट्रा आ गई कि आपको लग रहा है कि यह बच गया यह ज्यादा पर गया तो आप यूं करके फ्रिल भी बना सकते हो वो भी देखने में खुबसूरत लगत यह फैशन में भी है वो देखिए मैं कंदे तक आ गई बराबर के चैंस मैंने यूं करके बन कर लिए तो यह हमारा पीछे का बाजू सिल गया हम आगे की साइड से सिलेंगे यह देखिए हमारा आगी का साइड नहीं है ऐसे यहां से यहां सिल दोंगी फिर मैं आपको बताती हूँ इसको यहां से यहां तक सिल लिया पीछे का मैंने आपको सिल के बताया था आगे का भी मैंने सिल लिया है अब हम इससे सीधा कर लेते हैं इस देखिए सीधा करके हमारा यह बाजू जूं करके रेडी हो गया यह देखिए हमारा बाजू लग गया तयार है बाजू हमारा और अब यह हमारा 3 4th Sleeves है तो हम इसे लंबा करेंगे ठीक है तो मैं इसमें 2 या 3 इंच और बना के फिर इसमें आपको बॉर्डर बनाना बताऊंगी इन बहनों ने बॉर्डर के लिखा था ना कि उनको बॉर्ड से इसमें बंच भिनिया या बॉर्डर मैंने थोड़ा काम लेके बाहर की तरफ यहाथ हो गया तो सफ्कांच मेरा मैं तो लीफ के उनको पर बॉर्डर को दो तूह मैं कि उच्च जा डेता थि उो कि आप अगर बॉर्डर बनाना चाहתां है तो आपको कैसे बना रखिए जोड देंगे मेरा वूल मोटा है इसलिए यह देखने में तो 4 प्लाइ से भी मोटा है पर है यह 3 प्लाइ का ही वूल इसलिए मैंने क्रोशिया 4 mm का यूज किया अगर आपका वूल पतला है तो आप 3 mm का या 2.5 mm का यूज कर सकती हो ठीक है फ्रेंट्स यह देखिए मैंने यहां पर वूल को connect कर लिया जहां पर हमने जोडाइस की थी जोड था यहां पर और यहां पर देखिए हर चेंड पर मैं एक डबल क्रोशिया करती जाओंगी ऐसे करके ऐसे करते करते पूरा चार लाइन पाश लाइन अब अपने बाजु को इसमें ब्लाउस में ब्लाउस पहन के आप नाप लेना आपकी बाजु की लंबाई कहां तक जाती है आप उतना बड़ा बना सकते हो तो मैं देखिए यह हर chain पर मैं कोई घर नहीं बढ़ा रही है इसमें बस मैं ये हर chain पर एट डबल क्रोशिया करते जा रही हूं तो ये बेसिकली ये double करह लिए पूरी बाजू की बना रही हूँ बस कुछ नहीं यह हमारा डबल क्रोशिया एक बेहन ने मुझे कबेंड किया था कि उन्हें ग्रोश चनाना नहीं आता डबल क्रोशिया क्या होता है तो अगर आप देख रही हैं τοिए यह होता है डबल क्रोशिया मैंने आपको लिंक शेयर किया था उसमें आपड़े वीडियो स्कूर्ट अपहारा कुछ थे मिए और अजना माइव talking मैं आपको पता wellbeing के लिए हैं आप देख सकती हो और आसानी से क्रोशिया सीख सकती हो फिर भी आपको देखता है तो आप कमेंट कर सकती हो मैं आपकी है क्लिए रेडी हूं हमेश्या तो यह देखिए मैं यहां कोनी तक आ गई यह तो हमने जैसे एक लाइन बनाया वैसे ही आप जितनी आपको लंबाई चाहिए उतनी आप बना ले ना तो मैं टोटल छे साथ लाइन बनाके फिर आपको बॉर्डर बताती हूं कुछ नहीं करना है परस आपको इसी के नीचे कोई घर नहीं घटाना बस डबल करोशिया के नीचे डबल करशिया और जितनी लंबी आप को बाजू चाहिए उतनी लंबी आप बना लो मतल्स जतनी लंबी आपको चाहिए उसे एक इंच छोटी बनाना एक इंच की हम बॉर्डर बना लेंगे है आप 2 इंच की बना सकते हो 1.5 इंच की बना सकते हो तो मैं ये 5-7 लाइन बना के फिर आपको बाडर बताती हो तो ये देखिए फ्रेंड्स मैंने ये बाजू को बाजू जोडने के बाद मैंने इसमें यहाँ पे लंबाई इसकी बढ़ाने के लिए छे लाइन डबल क्रोशिया की बना दी छे लाइन बनाने के बाद अब मैं इसमें बनाऊंगी बाडर तो जिन बहनों को बाडर देखना था वो धियान दे अगर आपका मतलब अगर आपको बहुत खिची हुई ताइट बाडर चाहिए जैसे कि मैंने इसमें बनाया था ये वाले बलाउस में ठीक है फ्रेंट्स तो इसमें मैंने जो क्रोशिया से ये बनाया था ये 5 प्लाइ बॉल है तो मैंने इसमें 4.5 mm का क्रोशिया हुग यूज किया था ठीक क्रोशिया क्योंकि ये मोटा बॉल है पर मैंने बॉर्डर बनाने के लिए 3 mm यूज किया था ठीके फ्रेंट्स तो आप एक साइज या डेर साइज कम क्रोशिया होगी यूज करोगी तो इस तरह से खिचा हुआ बॉर्डर आपका बढ़ के आएगा पर अगर आप सेम यूज करोगी जैसे मैंने 4 mm से ही ये बनाया बॉर्डर तो ज्यादा खिचावत नहीं आएगी बस बॉर्डर की तरह आपको दिखेगा ठीके फ्रेंट्स तो मैं इसी में आपको बताती हूं मैं क्रोशिया चेंज नहीं कर रही हूं यह देखिए यह हम क्रोशिया को ऐसे डबल क्रोशिया के पिछे लेके जाते हैं और निकाल लेते हैं तो हमारा हो जाता है फ्रेंट पोस्ट डबल क्रोशिया तो हम एक फ्रेंट पोस्ट करेंगे उसके बगल में भी यूं करके क्रोशिया डाला और यूं करके फ्रेंट पोस्ट निकाला फिर हम थर्ड वाले में क्या करेंगे बैक पोस्ट करेंगे यूं फिर उसके बाद back post मतलब दो front post एक back post दो front post एक back post ऐसे करकर के हम पूरी line को खतम करेंगे और second line भी हम same बनाएंगे आप चाहो तो 4 line की बना लो या आप 2 line की बना सकते हो मैं 2 line की बना रही हूं border ज्यादा thick border मुझे नहीं चाहिए पर अगर आप चौड़ा border चाहती है तो आप इसको 4 line की बना ले ना ये देखो है ने friends दो back post sorry दो front post यू करके होता है front post यू पीछे से डाला यू निकाला double crochet फिर उसके बगल वाले को भी यू double crochet फिर यह हो गया हमारा पीछे से गढ़ हम उसाते हैं यू करके देखिए ऐसे तो हमारा हो जाता है back post फिर front post दो front post post एक back post योगया back post देखिए देखिये front post front post back post एसी करके हम पूरी लाइन खतम करेंगे और इसी के ओपर एक ओलाइज बना के बताती हूं में आपको देखिए फिर दूसी लाइन में आ गए पहले लाइन खतम करके फिर हम देखिए front post के उपर front post, back post के उपर back post जिसे हम सलायों से बनाते हैं वैसे ही और जैसे ही हम सलायों से पहले हम हम छोटी सलाई उसके बाद बड़ी सलाई से बनाते हैं वैसे यह फत्लिक रोशिया होग से इससे यह 4 mm का है तो आप 3 mm या 2.5 mm से बनाऊगी तो यह रोशिया का जो बॉड़र यह खीचा किचा आता है जिससे सलाईयों से आता है तो बस हम front post के उपर front post, back post के उपर back post करके, इसे खतम कर देंगे और हमारा sweater हो जाएगा ready, ठीक है friends, बस यही है हमारा border card design, देखे यह कुछ ऐसा दिखेगा, पीछे से ऐसा दिखेगा, यह color में नहीं समझ में आ रहा है, तो आप यह देखो, यह देखो friends, इस तरफ का आगे से ऐसा, सेम मैंने वही किया, दो front post, एक back post, दो front post, एक back post, वही यह भी है, ठीक है friends, यही है border के design, अब मैं आपको बताती हूँ, पहले मैं आपको दिखा देती हूँ, यह दूसरी बाजू मैंने ready कर दी थी, इस बाजू को भी मैं ready कर दूगी, और हमारा बाजू वाल यह दूसरा बाजू चाहती हूँ, बस button लगा दूगी, एक यह दो line का border आप बनाना चाहते हूँ, तो बना सकते हूँ, यह देखिए, इसका बाजू तेयार है, यह बाजू एक line बचा है, बस मैं ready कर दूगी, ठीक है friends, यह देखिए, यह बाजू हो गया, और यह दूसरा जो ready कर चुकी हूँ, मैं पहले से ही, यह देखिए, इसका, यह है, अच्छा लग रहे ना friends, तो आप भी बाजू वाल बलाउस बना लो, और मैं आप बताऊंगे, कि छोटे बच्चों का आप बनाओगे, तो आपको कैसा measurement रखना होगा, तो friends, हमें बस टिक्या पर ध्यान देना है, अगर आप छोटी बच्ची के लिए बना रही हो, तो अपने बच्चे का आप, पहले आप इतना बड़ा टिक्या बनाओ, ठीके friends, इतना बड़ा टिक्या बनाके, इसको यू रखो, ऐसे वो, तिकोन शेप में आना चाहिए, यू रखो, ठीके, और रखके, आपक टोटल बारा इंच हो गया, ठीके friends, तो बारा इंच के बाद हमारा यहाँ पे बॉर्डर भी आएगा बीच में, यह हमारा यहाँ बटन लगेगा, तो टोटल हम एक इंच और एक्स्टर रख लेते हैं, एक डिर इंच, तो समझ लो आप तेरा इंच, तो आपको अपने बच पांच लाइन का टिकिया पांच बना के उनको जोड के फिर आप बना सकती हो, तो सेम प्रोसेस है, जैसे जोडना है वैसे ही, नीचे आपको हाइट बनाने के लिए, यहाँ पे आप चार पांच लाइन बना लो, अगर आप देखना चाहते हो तो कमेंट करना, छोटे बच् इस तरह से, है ना बहुत आसान, ऐसे करके बाजू लग जाएगी दोनों साइट बच्चे की, बाजू का साइज लेके बनाना है आपको इससे बड़ा, जैसे मैंने आपको बड़ो के लाउज ने बताया न, यह पांच का है, तो आपको आठ लाइन का बाजू का, आठ आठ लेकर में, और हमें नाप लेना है, यंग गर्स के लिए बनानी है, तो यह देखिए, यह हमारा बॉल खिचता भी है, तो आपको यह मार्जन भी लेके चलना पड़ेगा, तो यह आपका बूल अगर ज्यादा खिच रहा है, टिक्चिया अगर ज्यादा बड़ी बन रह साथ इंच की है, टॉप नौ इंच की है, तो आप दो यू टिकिया रखोगे, छोटे बच्चे के लिए छोटा टिकिया बनाओगे, बड़े बच्चो के लिए बड़ा टिकिया बनाओगे, उस पर रखके आप मेजरमेंट लोगे, उसके बाद आप टिकिया बनाना शुरू कर फिर आपको जोड़ देना है जैसे से ये ब्लाउस बनाया या इस तरह से ठीक ए फिर आश़ा करती हूं आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा आपके सारे doubts clear हो गए होगे, अगर आपको कोई और question पूछना है, पूछ सकते हो, मैं reply करती हूँ हरे question की so friends, मिलती हूँ आप से अपने अगले video में, अगले साल नए साल की, बहुत बहुत शुब काम ना है happy new year friends, stay safe, happy and healthy my youtube family, subscribe नहीं किया है तो subscribe कर ले, अगली video आएगी बहुत ही प्यारे blouse या cardigan की so keep watching and keep sharing friends thank you for watching, bye bye, take care, happy new year